बीते साल बॉलीवुड एक्टर श्रेयस तलपड़े के लिए काफ़ी मुश्किलों भरा रहा। 14 दिसंबर को वो welcome to jungle की शूटिंग कर रहे थे। शूटिंग खत्म होने के बाद उन्हें बेचैनी महसूस हुई, जिसके बाद वो फौरन घर की ओर निकल गए। हॉस्पिटल पहुंचने पर पता चला कि उन्हें हार्ट अटैक आया है। इसके बाद डॉक्टरों ने उनकी एंजियोप्लास्टी की। फैंस की दुआ से वो रिकवर हो रहे हैं। अब उन्होंने पहली बार पूरी घटना पर बात की है। एक्टर बताते हैं कि हार्ट अटैक आने के बाद उन्हें दूसरा जन्म मिला है। एक इंटरव्यू में बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि इससे पहले मैं अपनी लाइफ में कभी हॉस्पिटल में एडमिट नहीं हुआ था। हालांकि पहले भी मेरी फैमिली के कई लोगों को हार्ट अटैक आ चुका है। पहली बार जब मैं हॉस्पिटल पहुंचा तो एहसास हुआ कि जान है तो जहान है। मैं 20 साल की उम्र से लगातार काम कर रहा हूं। अब मैं 47 साल का हो चुका हूं। पिछले कुछ महीनों से काफ़ी बिजी शेड्यूल चल रहा था, जिसकी वजह से मुझे काफ़ी थकान महसूस हो रही थी, इसलिए मैंने बॉडी चेकअप कराया। उस समय को वो याद करते हुए उन्होंने कहा कि मैं अपनी upcoming movie welcome to the jungle की शूटिंग कर रहा था। शूटिंग के दौरान मैंने मिलिट्री एक्सरसाइज की। शूट खत्म होने के बाद मेरे बाएं हाथ में दर्द शुरू हो गया था। सांस लेना मुश्किल हो रहा था। दर्द इतना ज़्यादा था कि मैं कपड़े बदलने के लिए वैनिटी वैन तक भी नहीं जा पा रहा था। श्रेयस कहते हैं कि जैसे ही मैं घर पहुंचा तो मेरी वाइफ दीप्ति ने मेरी कंडीशन देखी और फ़ौरन मुझे हॉस्पिटल ले गई। वहां डॉक्टर्स ने मुझे इमरजेंसी ट्रीटमेंट दिया, मुझे CPR दिया, बिजली के झटके दिए और ऐसे उन्होंने मुझे फिर से जिंदा कर लिया। मैं दीप्ति से कह रहा था कि मेरी वजह से तुम्हें जो परेशानी हुई है उसके लिए मैं माफ़ी मांगता हूँ, मुझे माफ़ कर दो। आगे उन्होंने कहा कि जिस वक्त मेरा ट्रीटमेंट चल रहा था मैं कई मिनट्स के लिए क्लिनिकली डेड हो चुका था। अपने हादसे से मैसेज लेते हुए उन्होंने कहा कि अपने हेल्थ को बिल्कुल हल्के में ना ले, रेगुलर डॉक्टर्स विजिट ज़रूरी है। मैं ना तो स्मोकिंग करता हूँ और ना ही ड्रिंक। मैं हेल्दी लाइफस्टाइल फॉलो करता हूँ। अगर ये सब करने के बाद मेरे साथ ये हो सकता है तो सोचिए जो लोग स्मोकिंग और ड्रिंक करते हैं उनका क्या होगा। मैंने सुना है कि कोविड के बाद कई लोगों को हार्ट की दिक्कत हो रही है, इसलिए अपने हेल्थ पर फोकस करना बहुत ज़रूरी है। उन्होंने मुश्किल समय में साथ देने के लिए वाइफ दीप्ति, फैंस और सभी चाहने वालों को शुक्रिया अदा किया है।